Chronic fatigue syndrome C S F और मायल्जिक एनकेफेलाइटिस, इसके बारे में मैं आज आपसे बातचीत करूंगा। मेरा नाम है Dr. Deepak Kelkar. मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ति तज्ञ हूँ। महाराष्ट्र में मुंबई, पुणे, अकोला यहाँ प्रैक्टिस करता हूँ। एक अप्रॉक्सीमेटली पैंतीस साल का लड़का, उसका फ़ोन मुझे आया, ऑनलाइन कंसल्टेशन ली थी। बता रहा था कि पिछले पाँच साल से ये बीमारी उसको है, बहुत ज़्यादा थकान आती है, मतलब थोड़ा भी काम किया तो बहुत ज़्यादा थकान, और थकान इतनी ज़्यादा आती है कि भाई रोज़ की जो रूटीन एक्टिविटी है वो भी नहीं कर सकता, उसमें भी थकान, स्नान भी करना है तो थकान है, खाना भी खाना है तो थकान है, कोई पूजा पाठ करना है थकान, मतलब काम ही नहीं कर सकता, इतनी थकान आती है। और थकान आने के बाद, मतलब थकान के बाद यदि वो आराम करता है कि भाई आराम करूंगा तो ठीक लगेगा, तो वो आराम करने से कोई फर्क पड़ता नहीं। मतलब ये नॉर्मल थकान नहीं है कि जहां आराम करने से थकान निकल जाती है, फिर फ्रेश हो जाते हैं, फिर काम करेंगे, ऐसा नहीं है। ये थकान आराम करेंगे तभी भी ये थकान ठीक नहीं होती। और ये बीमारी का ऐसा है कि छः महीने से ज़्यादा यदि ऐसा ऐसी ये तकलीफ हो रही है, छः महीने से ज़्यादा, और सभी तरह की जांच करने के बावजूद भी कुछ नहीं मिल रहा है, डायग्नोसिस बाकी कुछ भी नहीं मिल रहा है, कोई एबनॉर्मलिटी नहीं दिख रही है, तो फिर ये Chronic Fatigue सिंड्रोम करके उसको डायग्नोज किया जाता है। इसमें पूरे बदन में दर्द होता है और भी बाकी भी कुछ तकलीफें होंगे और भी सिम्टम होंगे, मगर सबसे ज़्यादा सिम्टम यह है कि थकान और दर्द। इंडिया में कम से कम दस लाख लोगों को एट एनी गिवन टाइम ये बीमारी है, ऐसा कम से कम स्टडीज़ का अंदाज है, मतलब कि दस लाख लोगों को ये बीमारी पर ईयर होती रहती है और एट एनी गिवन टाइम इतने इतने लोग हैं कि उनको कुछ भी नहीं मिलता है। यूजुअली क्या होता है कि थायराइड की बीमारी है तो लोगों को इस तरह के सिम्टम आते हैं, डिप्रेशन की बीमारी है तो इस तरह के सिम्टम आते थे, मगर यहाँ डिप्रेशन भी नहीं है, बाकी मूड भी ठीक रहता है, मगर ये थकान है। तो इनको यूजुअली एंटी डिप्रेसेंट से कभी कभी फ़ायदा होता है, या फिर मोडाफिनिल जो दवाई है वो देने से फ़ायदा होता है। यूजुअली हम उनको हिप्नोथेरेपी करने के लिए बोलते हैं, हिप्नोथेरेपी करके उनको जो विजुअलाइजेशन, इमेजिनेशन करने के लिए बोला और मेडिटेशन करने के लिए हम बोलते हैं, तो उसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। ये जो युवक है उसको जो बीमारी थी, मैं आपको बताता हूँ कि उसको क्या क्या हो रहा था। एक तो है कि काम में बिल्कुल दिल नहीं लगता, उदासी भी रहती है, कहीं भी दिल लगता नहीं है, और बहुत ज़्यादा थकान है।
काम करके काम करने को शरीर साथ देता नहीं है। बिस्तर पे कम से कम मतलब सत्रह अठारह घंटे लेटे रहने का दिल करता है और बिस्तर से उठने का दिल भी नहीं करता। सर बहुत भारी भारी रहता है और फिर आ, बहुत जगह दवा लिया तो भी फ़ायदा नहीं है, क्योंकि ऐसी दवा कोई पर्टिकुलरली नहीं है कि उससे फ़ायदा हो जाएगा। इसमें एंटी डिप्रेसेंट्स हम देते हैं और उसके साथ साथ हिप्नोथेरेपी, काउंसलिंग ये करके उनको फ़ायदा हो जाता है। और आपको अच्छा लगा तो जरूर लोगों को शेयर करो, बहुत ज़्यादा लोगों को है ये और आ, उनको फ़ायदा होता है तो उनके जीवन में बहुत फ़र्क पड़ जाएगा। हमारा जो मकसद है वो है सबके लिए मानसिक स्वास्थ्य और व्यसन मुक्त भारत। इसमें आप भी हमारे पार्टनर बन जाइए। Thank you very much.